Good morning students, how are you? Welcome again online Hindi class. Students, open your Hindi book page number 55. सबसे लास्ट का पेज निकालिए, पेज नंबर 55 और लेसन 19। जल्दी से ओपन कीजिए अपनी बुक सभी बच्चे। लेसन 19 पेज नंबर 55, संयुक्त अक्षर। क्या रीडिंग करेंगे आज हम? संयुक्त अक्षर। संयुक्त अक्षर यानी मिलकर बनते हैं जो दो वर्णों से, व्यंजनों से। ओके, तो क्या रीडिंग करेंगे आज हम? संयुक्ताक्षर। संयुक्त अक्षर, मिलकर बनने वाले कुछ अक्षरों का आज हम अध्ययन करेंगे। ओके, तो सभी बच्चे बड़े ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। देखिए फर्स्ट पिक्चर में ये क्या दिखाई दे रहा है आपको? आंख बोलेंगे। अब आप क्या है? आंख। लेकिन आंख को हम क्या बोलते हैं? नेत्र भी बोलते हैं। तो देखिए ने, ने क्या है ये? ने के पैर में हलंत है तो ने है आधा हो गया। यहाँ पर क्या हो गया? ने आधा। अगर ये नीचे लाइन नहीं होती तो ये पूरा न बोला जाता, लेकिन अब क्या बन गया? ये न के नीचे हलंत लगने से आधा न बन गया। तो न प्लस ए ने, ने प्लस त्रय नेत्र, क्या बन गया? न ए ने त्रय नेत्र। अब देखिए श्रय, श्रय कैसे बनता है? श, श के पैर में पदेन रह है ये, तो श्रय बन गया ना। तो श्रय कैसे बनता है? शलगम वाला श हलंत लगाकर प्लस रे, क्या बन गया? श प्लस रे श्रय, मैं ई मी कै, श प्लस रे प्लस मैं प्लस ई प्लस कै, श्रय मी कै, श्रमिक। आ रहा है सबको समझ में? मैं और ई, मैं ई मिलकर क्या बन गया? मी। और श रे, श रे मिलकर क्या बन गया? ये वाला श्रय बन गया। ठीक है, शलगम और रे मिलकर क्या बन गए? श्रय। श्रय मी के श्रमिक। अब ऐसे ही देखिए ये क्या है? यज्ञ, यज्ञ कर रहा है तो ये प्लस जय प्लस ये, जय और ये, जय और ये मिलकर क्या बनते हैं? ज्ञ। जय, जय के पैर में हलंत है तो आधा जय बन गया, आधा जय प्लस ये ज्ञ ज्ञानी बन गया। क्या बन गया? ज्ञ। तो ये प्लस जय प्लस ये यज्ञ। ओके, आ रहा है सबको समझ में? इसी तरह से आगे देखिए अब शब्द लहर, कै क्षत्रिया, क्या बोलेंगे इसको? क्षय कक्ष, कै क्षय कक्ष। अब जो ये क्षत्रिय है ये किससे मिलकर बनता है बच्चों? बताइए किससे मिलकर बनता है? छह से क्षत्रिय किससे मिलकर बनेगा?
देखिए किससे मिलकर बनता है ये कै। आ रहा है, दिखाई दे रहा है सबको? कै और कै के पैर में हलंत लगाएँगे। कै के पैर में हलंत लगाया, आधा कै बन गया और षटकोण, षटकोण वाला श, ठीक है। कै प्लस श मिलकर क्या बन गया? छह से क्षत्रिय बन गया। तो छह से क्षत्रिय किन व्यंजनों का योग है? कै प्लस श का। तो इसीलिए ये क्या है? कै, कै क्ष कक्ष, दक्ष दक्ष। देखो कै की साउंड आती है ना, कक्ष दक्ष, तो कै और श का संयोग है ये, ठीक है। पैक्ष पक्ष, यक्ष यक्ष। Speak with me everyone, speak with me बच्चों। कैक्ष कक्ष, दक्ष दक्ष, पैक्ष पक्ष एंड यक्ष यक्ष। इसी तरह से अगली लाइन में देखिए से और ये क्या है पीछे? त्रय। इसको रेड करके क्यों दिया हुआ है? क्योंकि ये व्यंजनों के योग से बनता है। ये सिर्फ अकेला नहीं होता, दो व्यंजनों के योग से बनते हैं ये, इसलिए इनको संयुक्त अक्षर कहा जाता है। अब देखिए त्रय, त्रय किससे मिलकर बनता है? तय से तरबूज के पैर में हलंत लगाएँगे, तय हलंत प्लस रे, तय और रे मिलकर क्या बन जाता है? त्रय त्रिशूल। ओके, क्या बन गया? तय प्लस रे त्रय। तो देखिए स त्रय सत्र, तय और रे दोनों की साउंड आ रही है ना इसमें। स त्रय सत्र, ई त्रय, बताइए ई त्रय इत्र, वेरी गुड। छह त्रय छत्र, छह त्रय छत्र, स्पीक विद मी। पैत्रय पत्र। दोबारा से रीड करेंगे। सत्रय सत्र, ईत्रय इत्र, छत्रय छत्र, पैत्रय पत्र। अब आगे देखिए क्षय शद। अभी बताया था ना मैंने आपको, छह से क्षत्रिय किससे मिलकर बनता है? श और बताइए, श और कै और श से। क्षत्रिय किससे मिलकर बनता है? कै और श से। तो क्षय द शद, शैण क्षण, शरण शरण। क्या बन गया? शरण शरण। शयन शयन। क्या बन गया? शयन शयन। आ रहा है सबको समझ में? दोबारा से रिपीट करते हैं। क्षय द क्षद, शयन क्षण, शरण क्षरण, शयन क्षयण। ओके, अब आगे देखिए य ग, ग किससे मिलकर बनता है? ग और य से।
किससे मिलकर बनता है ज्ञ? ग से गमला के पैर में हलंत लगाएँगे और य से यज्ञ। तो क्या बन गया? ग य ज्ञ। आती है ना ग ज्ञानी, ग और य दोनों की साउंड आती है तो क्या बन गया ये? ग ग और य से। तो देखिए य ग यज्ञ, ग आने ज्ञान। आ रही है ना ग और य की साउंड? ग आने ज्ञान, आ ग आ आज्ञा। क्या बन गया? आ ग आ आज्ञा। ज्ञ आने ई ज्ञानी, ज्ञ आने ई ज्ञानी। रिपीट अगेन, यज्ञ यज्ञ, ज्ञ आने ज्ञान, आ ज्ञा आ आज्ञा, ज्ञ आने ई ज्ञानी। ओके, आगे देखिए श्रेय आ गया। अब श्रेय किससे मिलकर बनता है? यहाँ ऊपर पढ़ा था ना आपने चित्र देखकर शब्द लिखो में, ये रहा चित्र देखकर शब्द लिख रहे हैं यहाँ पर श और र, श और र मिलकर क्या बन रहा है? श्रेय। तो ऐसे यहाँ पर है श्रेय में श्रम, ए श र उ अश्रु। क्या बन गया? ए श र उ अश्रु। श र ए त्र क्षेत्र, श्रेत्र। क्या बन गया? श्रेत्र। श्रे ए र त्र श्रेत्र। आ श र में आश्रम। तो श र में नहीं लिखते हम, आ श र में अलग अलग नहीं लिखेंगे हम, क्या लिखते हैं? आश्रम। तो श और श के पैर में पदेन रह, ठीक है, श्रम, आश्रम। रिपीट अगेन, श्रय में श्रम, ए श र उ अश्रु, श्रय ए त्र श्रेत्र, आ श र में आश्रम। आगे देखिए व, व के पैर में क्या है ये? री। क्या है? री। व र वृक्ष, वृक्ष। कौन सी मात्रा है ये बताइए? री ऋषि वाली। कौन सी है? ऋषि वाली मात्रा। तो व री क्ष वृक्ष। च क्ष उ चक्षु। क्या बन गया? च क्ष उ चक्षु। श ई त ई जय क्षितिज। क्या बन गया? शई शी तई ती जय, शी ती जय क्षितिज। क्ष त्र ई क्षत्रिय। क्या बन गया? श त्र ई क्षत्रिय। रिपीट अगेन, वैरिक्ष वृक्ष। वेरी गुड। चैक्ष उ चक्षु। श ई त ई जय क्षितिज। नेक्स्ट है श त्र ई क्षत्रिय। आगे देखिए श र द धा श्रद्धा। श्र द धा श्रद्धा। अब देखिए द के पैर में हलंत है, it means क्या है ये आधा द है। श्रद्धा। श्रयण श्रयण, क्या बन गया? श्रयण श्रयण। श्रमैण श्रमण। शर, ठीक है, शर शर मैण मण श्रमण। पैर परी शर में श्रम परिश्रम। ओके, रिपीट अगेन। शर the धा श्रद्धा। शर अलग से नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? शर को श्रय बना देंगे ऐसे। श्रद्धा। श्रयण श्रयण, वेरी गुड। श्रमैण, स्पीक विद मी, श्रमण। पैर श्रम परिश्रम। आगे देखिए ज्ञ आने ज्ञान। ज्ञ आ ते आ ज्ञाता। बोलिए ज्ञ आ ते आ ज्ञाता। आगे देखिए ज्ञ आ पेन ज्ञापन, क्या बन गया? ज्ञ आ पेन ज्ञापन। एंड लास्ट is व ई वी ज्ञ आने ज्ञान विज्ञान। रिपीट अगेन, ज्ञान टेल मी ज्ञान। ज्ञ आ ते आ ज्ञाता। ज्ञ आ पेन ज्ञापन। व ज्ञान विज्ञान। आगे सबको समझ में? अब सभी बच्चे इसकी रीडिंग करेंगे पेज नंबर 55 की, ओके, और शब्दों को याद करेंगे। अब आ जाइए पेज नंबर 56 पर, लास्ट पेज पर आ जाइए सभी बच्चे, पेज नंबर 56 पर। क्या करेंगे आज हम? संयुक्त अक्षर वाले शब्दों से बने वाक्य। अभी हमने शब्द पढ़े हैं और अब हम इसी वीडियो में क्या करेंगे, संयुक्त अक्षर वाले शब्दों से बने वाक्य भी पढ़ेंगे। क्योंकि ये छोटा सा है इसीलिए मैं आपको यहाँ पर इसको रीडिंग करा रही हूँ, तो सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, स अंग यु त आ संयुक्ताक्षर वाले वाले शब्दों शब्दों से बने बने वा आधा के ये वाक्य पढ़िए पढ़िए। संयुक्त अक्षर वाले शब्दों से बने वाक्य पढ़िए। ओके, अब देखिए ल आधाक्षय ये लक्ष्य, क्या बन गया? ल आधाक्षय ये लक्ष्य। पैत्र पत्र लेख लिख रहा रहा है। लक्ष्य पत्र लिख रहा है। ओके। शर श्रय वैण वण, श्रवण श्रवण, अपने अपने, मैं आतया बताइए, माता पैतया पिता, कै की, आज्ञा आज्ञा, मानतया मानता है। श्रवण अपने माता पिता की आज्ञा मानता है। आ रहा है सबको समझ में? आश्रय में आश्रम, क्या बन गया? आश्रय में आश्रम। मैं में, स्पीक विद मी एवरीवन। सत्र है, सत्र है, क्या बन गया? सत्र है, सत्र है। वृक्ष वृक्ष, क्या बन गया? वृक्ष वृक्ष है। आश्रम में सत्र हैं, वृक्ष हैं। स्पीक विद मी एवरीवन। ये अक्षय यक्ष, वैरी अक्षय वृक्ष, मैं में, छ ई पे आ छिपा है। यक्ष वृक्ष में छिपा है। राक्षस राक्षस, यक्ष यक्ष, क्या का, भक्षण भक्षण। स्पीक विद मी। करनया करना, चाहते आ चाहता है। राक्षस यक्ष का भक्षण करना चाहता है। यक्ष यक्ष, श्रद्धा श्रद्धा, ऋषि ऋषि, कै की, शरण शरण, मैं ए में आया आया है। यक्ष श्रद्धा ऋषि की शरण में आया है। Repeat again students. लक्ष्य लक्ष्य, पैत्र पत्र, लिखे लिख रहा रहा है। लक्ष्य पत्र लिख रहा है। श्रवण श्रवण, अपने अपने, माता माता, पिता पिता, कई की, आज्ञा आज्ञा, मान्यता मानता है। श्रवण अपने माता पिता की आज्ञा मानता है।
आशय में आश्रम, मैं में सत्र है सत्रह है, वृक्ष वृक्ष है, आश्रम में सत्रह वृक्ष हैं। Speak with me everyone, listen carefully. यक्ष यक्ष, वृक्ष वृक्ष, मैं ए में, छई पया छिपा है, यक्ष वृक्ष में छिपा है। राक्षस राक्षस, यक्ष यक्ष, कया का, भक्षण भक्षण, कहना करना, चाहता चाहता है, राक्षस यक्ष का भक्षण करना चाहता है। यक्ष यक्ष, श्रद्धा श्रद्धा, ऋषि ऋषि, कई की, शरण शरण, मैं ए में आया आया है, यक्ष श्रद्धा ऋषि की शरण में आया है। आगे सबको समझ में? अब सभी बच्चों को पेज नंबर 56 पर जो वाक्य दिए हुए हैं उनकी रीडिंग करनी है और पेज नंबर 55 पर जो आपको शब्द दिए हुए हैं उनकी रीडिंग करनी है। ओके, अब आइए अभ्यास पर। ठीक है, अभ्यास में क्या करेंगे, देखिए छोटा सा अभ्यास है हमारा आज का, तो यहीं पर हम इसको खत्म करते हैं। संयुक्त वर्ण वाले शब्दों पर टिक तथा अन्य वर्णों पर क्रॉस लगाइए। ठीक है, अब यहाँ क्या कह रहा है ये कि जो अक्षर, जो व्यंजन, जो वर्ण किससे बनते हैं, मिलकर बनते हैं दूसरे शब्दों के, दूसरे वर्णों के योग से, उन पर हमें टिक लगाना है और जो नहीं बनते उन पर क्या करना है, क्रॉस करना है। तो बताइए, श र में क्या बन गया, श्रम। है ये मिश्रित व्यंजन है ना संयुक्त, क्योंकि ये श शलगम उसके पैर में हलंत प्लस र प्लस मैं के योग से बना है, तो ये क्या है, सही है। ओके, ई त्रय, ये है संयुक्त व्यंजन, बताइए संयुक्त वर्ण है ये ई त्रय, इत्र है, क्योंकि ई और त प्लस र, ई त र, इत्र, ये भी टिक आएगा। ओके, बर्फ, बर्फ पर क्रॉस लगाएंगे क्योंकि ये रेफ की मात्रा है। और नेक्स्ट क्या है, सूरज, सूरज, सूरज भी संयुक्त वर्ण नहीं है, इसलिए इस पर भी क्रॉस लगाएंगे। सत्र, त्रय, त्रय है ना, तो क्या बन गया, से प्लस त प्लस र, सत्र, ये संयुक्त वर्ण है, इसलिए इस पर टिक लगाएंगे। मा तया माता, माता क्या है, संयुक्त वर्ण है या नहीं है, नहीं है। मैं आतया माता। ज्ञानी, ज्ञानी बताइए, ज्ञानी, ग य आ न ई, ज्ञानी, ग और य के मेल से बना है ज्ञ, तो ये टिक आएगा इस पर। और यज्ञ में भी य, जय और य, यज्ञ, ठीक है, य जय और य लिखेंगे तब यज्ञ बनेगा, इसलिए इस पर भी टिक आएगा। आ गया सभी बच्चों को अभ्यास समझ में?
अब सभी बच्चे इसको कंप्लीट रीडिंग करेंगे और अभ्यास को समझकर बुक में फिल करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। Stay home, stay healthy.